चीन ने पिछले दिनों परमारू ताकत से लैस एक हाइपरसोनिक मिसाइल का परीक्षन किया है। कई लोग इसे एक बड़ी उपलब्धी और हत्यारों के शेत्र का गेम चीन जर्मान रहे हैं, जिसे अमेरिकी अधिकारी भी परिशान है। चीनी सेना ने पिछले कुछ समय में दो बार ऐसे रॉकेट लॉंच किये हैं जिन्होंने पूरी धर्ती का चक्कर काटने के बार अपने टागेट को निशाना बनाया। Financial Times ने पहली बार इससे जुड़ी जानकारी दी, उन्होंने खुफिया विभाग के सूत्रों के हवाले से बताया कि पहली बार ये मिसाइल अपने टागेट से 40 किलोमेटर दूर रह गई थी। कई अमेरिकी जानकारों और राजनेताओं को चिंता में डालने वाली इस रिपोर्ट को चीन ने गलत बिताया है। उसने कहा कि ये पुराने अंतरिक्ष यान को फिर से इस्तिमाल करने से जुड़ा टेस्ट था। ICBM एक लंबी दूरी का मिसाइल है जो धरती के वातावरन को छोड़ देता है और फिर वापस आकर एक पैराबोला की तरह अपने टागेट को निशाना बनाता है। FOB यानि Fractional Orbital Bombardment System मिसाइल को धरती के चारों तरफ एक कक्षा बना कर किसी भी दिशा से टागेट पर निशाना बनाया जाता है। Philadelphia के Foreign Policy Institute के Director Research Aeron Stain कहते हैं, खबर और चीन का इंकार करना दोनों ही सही हो सकते हैं। फिर से इस्तिमाल होने वाले Space Plane एक Hypersonic Glider होते हैं, वो सिर्फ Land करते हैं। किसी Glider से डेलिवर किया गया एक FOB सिस्टम, वही काम करेगा जो एक फिर से इस्तिमाल किया जाने वाला Space Plane, इसलिए दोनों कहानियों में अंतर बहुत कम है। FOB कोई नया सिस्टम नहीं है, ये सोवियत यूनियन का आइडिया था जो शीत यूद के दोरान सामने आया था और चीन अब इसे फिर से आजमानी की कोशिश में है। आइडिया था एक ऐसे हत्यार का जो धर्दी की कक्षा में आंशिक तोर पर घूम कर किसी भी दिशा में हमला कर सके। स्टेन का कहना है कि हर बड़ा देश हाइपरसोनिक सिस्टम बना रहा है, लेकिन हर किसी का नजरिया इसे लेकर अलग है। उनका कहना है कि इसी नजरिये के फर्क के कारण हथियारों की रेस बढ़ रही है। अमेरिका के न्यूक्लियर आधुनिकरन के समर्थन चीन के हालिया टेस्ट को स्पूतनिक के लमहे की तरह देखते हैं। जब 1950 में सोवियत यूनियन की पहली और्बिटल सैटलाइट ने अमेरिका को चौका और डरा दिया था। लेकिन कुछ जानकार इस बात से सहमत नहीं है कि चीन कोई नया खत्रा पैदा कर रहा है। अमेरिका के सभी संभावित विरोधी परमाणों हत्यारों के आधुनिकरन और अपग्रेड की कोशिश में हैं। चीन की शमता हाला कि अमेरिका से बहुत कम है लेकिन लंबे रेंज और सटीक निशाने वाले अमेरिकी मिसाइलों को देखते हुए वो नए और आधुनिक मिसाइल बनाना चाहते हैं। ये सब अमेरिका का सिर्दद बढ़ा रहा है। शीतियुद के बाद के एग्रिमेंट मददगार साबित नहीं हो रहे। ना ही रूस और चीन के साथ बढ़ती टेंशन। सुरक्षा मामलों के विशेशग्य अंकित पांडा का मानना है कि अमेरिका के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि वो हतियारों की सीमाओं पर चर्चा करें। मिसाइल डिफेंस पर बादचीत अमेरिका को रूस और चीन से महत्वपूर्ण रियायत पाने में मदद करेगी। इसके अलावा ये उन देशों को महेंगे, जटल और खतरनाक परमाणू हतियार बनाने से रोकने में भी मदद करेगा।